Hello students, IB technical classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग थायरिस्टर रेटिंग की बात करेंगे। यानी आप लोगों ने देखा होगा कोई भी मशीन आप खरीदने जाते हैं तो उसका एक नेम प्लेट होता है, यानी उसके ऊपर नेम प्लेट के ऊपर उसकी सारी रेटिंग लिखी हुई होती है। इसका जैसे मोटर खरीदने गए तो इसकी स्पीड कितना है, कितना वोल्टेज लेगा, कितना करंट ड्रॉ करेगा, उसके एचपी पावर कितना है, सिंगल फेज है, थ्री फेज है, वो पूरा डिटेल उसके नेम प्लेट पे लिखा होता है। यानी उससे उस मोटर के बारे में आपको सारा इंफॉर्मेशन मिलता है। इसी तरह थायरिस्टर आप जब खरीदने जाइएगा तो चूंकि वो तो बहुत छोटा सा डिवाइस होता है तो उसमें सारा इंफॉर्मेशन नहीं होता है, तो अलग से एक पेपर आपको मिलता है जिसके अंदर सारा आपको थायरिस्टर की रेटिंग दिया हुई होती है, रेटिंग दी हुई होती है, यानी वो कितना वोल्टेज लेगा, करंट लेगा, है ना, इसके अलावा पावर कितना लेगा, वो सारा लिखा हुआ होता है। और एक तरह का वोल्टेज नहीं, कई तरह के वोल्टेज और करंट की बात होती है। तो उसी को आज हम लोग समझेंगे कि थायरिस्टर के अंदर कौन-कौन सा वोल्टेज रेटिंग होता है, करंट रेटिंग होता है, पावर रेटिंग होता है, उसको ग्राफ के माध्यम से या फिर उसको हम लोग वे फॉर्म के माध्यम से किस तरह से दर्शा सकते हैं, दिखा सकते हैं, वो भी हम समझेंगे। Rating Of SCR की पूरी बात आज के इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग थायरिस्टर रेटिंग के अंदर वोल्टेज रेटिंग की बात करते हैं, यानी हम लोग पहले वोल्टेज रेटिंग की बात करेंगे, फिर करंट रेटिंग और पावर रेटिंग की बात करेंगे। तो अब वोल्टेज रेटिंग में भी कई प्रकार होता है, ऐसा नहीं कि नॉर्मल अब जैसे घर के अंदर बल्ब लगा हुआ है तो 230 वोल्ट का है बस हो गया। तो एससीआर में वोल्टेज हम लोग बात करते हैं तो कई प्रकार का वोल्टेज होता है। अगर आपको याद होगा वी आई कैरेक्टरिस्टिक, तो हम लोग forward blocking voltage, reverse blocking voltage, break over voltage, कई तरह के वोल्टेज को हम लोगों ने वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर देखा था। तो उसी को सामने रखते हुए यहाँ पर हम लोग बात करेंगे रेटिंग का। अगर वो नहीं भी याद है तब भी आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, बस लेक्चर को ध्यान से देखिए, सुनिएगा, सारा पॉइंट आपको क्लियर हो जाएगा। पहला लिखा हमने मैक्सिमम फॉरवर्ड ब्लॉकिंग वोल्टेज, इसी को हम लोग वी डी डब्ल्यू एम बोलते हैं। डी आपका फॉरवर्ड को दर्शाता है, डब्ल्यू मतलब वर्किंग और एम का मतलब मैक्सिमम, यानी नॉर्मल। इसी को हम लोग peak working forward blocking voltage बोलते हैं। क्या मतलब हुआ कि एससीआर आपको अगर याद है, नहीं याद है तो याद दिलाते हैं आपको। एससीआर का इस तरह का आपका कैरेक्टरिस्टिक्स बनता था, तो यहां तक क्या होता था आपका ब्रेक ओवर पॉइंट, है ना, ये ब्रेक ओवर वोल्टेज होता था। इससे पहले आप जो वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पर एक वोल्ट, दो वोल्ट, पाँच वोल्ट, जो भी वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, जब तक वोल्टेज क्या हो, यानी कि ब्रेकडाउन नहीं आकर हो जाता है, यानी एससीआर जब तक ऑन नहीं होता है, जब उससे पहले तक यानी ऑफ स्टेट में जितना मैक्सिमम वोल्टेज आप अप्लाई कर रहे हैं उसी मैक्सिमम वोल्टेज को ही हम क्या कहेंगे, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग वोल्टेज कहेंगे। और ये मैक्सिमम वैल्यू होगी, मैक्सिमम फॉरवर्ड ब्लॉकिंग वोल्टेज, जबकि एस सी आर के अक्रॉस एनोड टू कैथोड वोल्टेज हम लोग मैक्सिमम अप्लाई करें, लेकिन उस समय तक एस सी आर ऑन नहीं हो, ऑफ रहते हुए कितना वो मैक्सिमम वोल्टेज को बर्दाश्त कर पाता है, कितना वोल्टेज को सह पाता है, कितना मैक्सिमम वोल्टेज को विथ स्टैंड कर पाता है, ऑफ स्थिति के अंदर, ऑफ कंडीशन के अंदर, उसी वोल्टेज को हम लोग क्या कहते हैं, V D W M of S C R कहते हैं। तो पहला आपको समझ में आ गया होगा ये कौन सा वोल्टेज है, तो ये एनोड टू कैथोड वोल्टेज है, मैक्सिमम वोल्टेज है, लेकिन इस वोल्टेज की वजह से एस सी आर ऑन नहीं होगा, तो ऑफ के अंदर रखते रहते हुए एस सी आर मैक्सिमम अधिकतम कितना वोल्टेज को सह सकता है, बर्दाश्त कर सकता है, जिससे एस सी आर डैमेज नहीं हो, एस सी आर खराब नहीं हो, एस सी आर के अंदर थर्मल इफेक्ट ज़्यादा नहीं हो, तो उस मैक्सिमम वोल्टेज को हम लोग क्या कहेंगे, मैक्सिमम फॉरवर्ड ब्लॉकिंग वोल्टेज बोलेंगे, और इसी को हम लोग peak working forward blocking voltage बोलेंगे। इसको हम ग्राफ के माध्यम से भी दिखाएंगे कहां पर अकर हो रहा है, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। दूसरा वोल्टेज जो हम लोग लिया है वी डी आर एम, ये कि डी आपको पहले ही बताया क्या दिखा रहा है, फॉरवर्ड को दिखा रहा है। तो फॉरवर्ड कंडीशन में रहते हुए रिपीटिव मैक्सिमम वोल्टेज, यानी ऐसा वोल्टेज जो कि बार बार रिपीट कर रहा है, तो ऐसा वोल्टेज जो कि ऑफ स्थिति के अंदर एस सी आर ऑफ है, उस स्थिति के अंदर ऐसा वोल्टेज जो कि बार बार रिपीट कर रहा है, उस वोल्टेज को हम लोग क्या बोलेंगे, peak repetitive off state forward voltage, यानी बार बार रिपीट करने वाला वोल्टेज कब, तो ऑफ, ऑफ स्टेट के अंदर, ऑफ स्टेट के अंदर और क्या है, फॉरवर्ड स्टेट फॉरवर्ड वोल्टेज। तो जब स्थिति यानी कि अगर एस सी आर आपका ऑफ है और उस ऑफ सिचुएशन के अंदर अगर कोई वोल्टेज बार बार रिपीट कर रहा है तो उसी वोल्टेज को हम वी डी आर एम कहेंगे। ग्राफ से आपको दिखाते हैं, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, यानी रिपीटिव वोल्टेज। दूसरा ये जो वोल्टेज होगा ये नॉर्मल वोल्टेज नहीं है, ये कैसा वोल्टेज होता है, ट्रांजिएंट वोल्टेज होता है, यानी सडनली नॉर्मल वोल्टेज से हट के थोड़ा सा वोल्टेज कहीं पर बढ़ जाए और वो बढ़ा हुआ वोल्टेज बार बार बढ़ता, बढ़ा हुआ बार बार रिपीट हो, तो उसी को हम लोग, अ, peak repetitive off state forward voltage बोलेंगे। तीसरा वोल्टेज क्या होता है, V D S M. V D S M मतलब फॉरवर्ड कंडीशन के अंदर peak surge forward blocking voltage, यानी फॉरवर्ड के अंदर जब आप वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं एनोड से कैथोड पर और आपका एस सी आर ऑफ है, उस स्थिति के अंदर मैक्सिमम सर्ज वोल्टेज, यानी बहुत ज़्यादा सडनली ट्रांजिएंट हो गया, सर्ज हो गया, तो उस सर्ज के अंदर कितना मैक्सिमम सर्ज वोल्टेज वो बर्दाश्त कर सकता है उसी को हम वी डी एस एम कहते हैं, यानी peak surge forward blocking voltage बोलेंगे। ये तीनों कंडीशन ब्लॉकिंग का है, यानी कि एस सी आर जब ऑफ है, ये वाला यानी ऑन के बात नहीं हो रही, ब्रेक ओवर से सारा पहले का वोल्टेज है। एक वोल्टेज हमने बोला maximum normal voltage maximum condition जिसमें एस सी आर ऑफ है, एस सी आर डैमेज नहीं होगा, खराब नहीं होगा, एस सी आर उस वोल्टेज को सह सकता है, उसको हम लोग वी यानी वी डी डब्ल्यू एम से दिखाते हैं। दूसरा ऐसा वोल्टेज जो कि बार बार रिपीट होता है, ट्रांजिएंट होता है, उसको हम लोग रिपीटिव से वी डी आर एम से दिखाएंगे। और तीसरा मैक्सिमम होगा लेकिन ट्रांजिएंट बहुत ज़्यादा होगा, सर्ज वोल्टेज होगा, वो वोल्टेज को हम लोग क्या कहेंगे, वी वी डी एस एम कहेंगे। ठीक है, ये तीन फॉरवर्ड के अंदर हो गया और यही सेम तीन क्या होगा रिवर्स के अंदर। आपको मालूम होगा रिवर्स के अंदर भी क्या होता है, हमारा वोल्टेज एस सी आर वोल्टेज को सस्टेन करता है और एक सर्टेन पॉइंट के बाद आकर फेलवर होता है। तो रिवर्स के अंदर मैक्सिमम रिवर्स वोल्टेज वो कितना बर्दाश्त कर सकता है, दूसरा मैक्सिमम रिपीटिव वोल्टेज वो कितना बर्दाश्त कर सकता है, और तीसरा मैक्सिमम रिवर्स के अंदर वो मैक्सिमम कितना सर्ज वोल्टेज बर्दाश्त कर सकता है। यानी तीन सेम वोल्टेज फॉरवर्ड के लिए और तीन रिवर्स के लिए। उसी को रिवर्स वाले को नाम क्या दे दिया हमने, यहाँ से आपका ये तीनों फॉरवर्ड में और इधर का तीन रिवर्स में। वी आर क्या दिखा रहा है, डी आपका फॉरवर्ड दिखा रहा था, आर आपका रिवर्स में दिखा रहा। तो reverse working voltage, reverse working maximum voltage, ये इसी को पीक रिवर्स वर्किंग वोल्टेज बोलेंगे। कहां पर है ये, तो रिवर्स में है। तो एनोड टू कैथोड जब रिवर्स वोल्टेज अप्लाई किया जाता है तो वहां पर जो नॉर्मल मैक्सिमम वोल्टेज होगा जिसको एस सी आर बर्दाश्त कर सकता है, सस्टेन कर सकता है, उसी वोल्टेज को हम लोग V R W M peak reverse working voltage बोलेंगे। तीस दूसरा जो वोल्टेज है peak repetitive reverse voltage, reverse के अंदर जो वोल्टेज बार बार रिपीट करेगा और उस रिपीटिव वोल्टेज को एस सी आर बर्दाश्त करेगा, सह सकता है, वही उसका क्या कहलाएगा, V R M R R M कहलाएगा, यानी पीक रिपीटिव रिवर्स वोल्टेज कहलाएगा। रिवर्स के अंदर बार बार रिपीट करेगा लेकिन एस सी आर इस वोल्टेज को झेल सकता है, बर्दाश्त कर सकता है। इस वोल्टेज से ज़्यादा जाइएगा तो S C R break down हो जाएगा, फेलवर हो जाएगा, थर्मल इफेक्ट होगा, एस सी आर डैमेज हो जाएगा। तो ये मैक्सिमम वोल्टेज होता है। वी आर एस एम क्या है, तो पीक के अंदर यानी सॉरी रिवर्स के अंदर मैक्सिमम सर्ज वोल्टेज लिखा गया, पीक नॉन रिपीटिव, ये रिपीटिव नहीं है, ये वाला रिपीटिव होगा, ये एक ही बार होगा, लेकिन क्या होगा, रिवर्स सर्ज वोल्टेज बहुत ज़्यादा आपका सर्ज वोल्टेज आकर होगा रिवर्स के अंदर, और उस रिवर्स वोल्टेज को भी एस सी आर बर्दाश्त करेगा, तो उस एस सी को मैक्सिमम जो peak non repetitive reverse surge voltage होगा, सर्ज वोल्टेज, इसको हम किससे दिखाएंगे, वी आर एस एम से दिखाएंगे। अब इसी को समराइज करके आपको हम बताते हैं शॉर्ट के अंदर, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अब देखिए फिगर देखिए, यहाँ पर जो हम वेवफॉर्म बनाए हुए हैं, वेवफॉर्म आपको मालूम है एनोड टू कैथोड जो एस सी आर है, इस एस सी आर के अक्रॉस हम लोग क्या करते हैं, बैटरी अप्लाई करते हैं। यहाँ पर एनोड टू कैथोड वोल्टेज अप्लाई दिया जाता है, इसी वोल्टेज की बात हो रही है। तो ये अगर वोल्टेज हम लोग पॉजिटिव के अंदर अप्लाई कर रहे हैं, यानी इसका जो आपका पी लेयर होगा ये एनोड से कनेक्ट होगा और इन जो लेयर है वो कैथोड से कनेक्ट, यानी फॉरवर्ड अगर कंडक्शन हो रहा है तो उसको फॉरवर्ड वोल्टेज बोलेंगे। रिवर्स करिएगा तो रिवर्स वोल्टेज, तो फॉरवर्ड वोल्टेज और रिवर्स वोल्टेज दो तरह का होता है। इसी को वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स में हम इस तरफ दिखाते हैं फॉरवर्ड और लेफ्ट साइड में दिखाते हैं रिवर्स वोल्टेज को। फॉरवर्ड में भी एक पॉइंट आता है जहां पर ब्रेक ओवर होता है और आपका रिवर्स के अंदर भी आता है एक पॉइंट जहां पर क्या होता है, यहाँ पर ब्रेक ओवर होता है। तो ब्रेक ओवर से पहले, यानी ब्रेक ओवर हो जाएगा तब तो ऑन हो जाएगा एससीआर, लेकिन हम लोग अभी ऑन, चूंकि हमको मालूम है एससीआर को बार बार ब्रेक ओवर करके ऑन करना अच्छा नहीं होता, एससीआर खराब हो जाता है, इसीलिए हम लोग क्या बात कर रहे हैं, ब्रेक हमको ऑन करना रहेगा तब हम क्या करते हैं, गेट ट्रिगरिंग का यूज करते हैं। तो इन सारे केस में हमारा गेट ट्रिगरिंग से पहले एक बार फॉरवर्ड के अंदर और एक बार रिवर्स के अंदर एससीआर जो वोल्टेज को झेल जा रहा है, बर्दाश्त कर पा रहा है, उसी वोल्टेज रेटिंग की हम लोग बात कर रहे हैं। तो फॉरवर्ड के अंदर तीन वोल्टेज हमने बात किया था। पहला वोल्टेज जो था वी डी डब्ल्यू एम, यानी फॉरवर्ड के अंदर जो वर्किंग मैक्सिमम वोल्टेज था उस वोल्टेज को हम लोग क्या बोलेंगे, वी डी डब्ल्यू एम, यानी फॉरवर्ड के अंदर वर्किंग मैक्सिमम वोल्टेज जो एससीआर बर्दाश्त करता है, जिसकी वजह से एससीआर डैमेज या थर्मल उसके अंदर हीट ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं होता है। तो ग्राफ में ये वाला जो वोल्टेज है, यानी ये साइनोसोडल वेवफॉर्म है, तो यहाँ ये जो वोल्टेज है यही वी डी डब्ल्यू एम को दर्शा रहा है। इसी तरह आपका यहाँ पर भी होगा, जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर है, सब जगह पर आपका डी डब्ल्यू एम होगा और ये नॉर्मल वोल्टेज है, मैक्सिमम है, ठीक है। ये दूसरा आप समझिएगा ध्यान से, दूसरा क्या लिखा है, वी डी आर एम, यानी फॉरवर्ड के अंदर रिपीटिव मैक्सिमम वोल्टेज। तो ये मान के चलिए यहाँ पर होता और एक वोल्टेज यहाँ पर, तो इन दोनों में कौन सा मैक्सिमम है, तो यहाँ पर भी रिपीट हो रहा है, यहाँ पर भी, तो ये वाला मैक्सिमम, तो हम इसको ले रहे हैं मैक्सिमम। तो यहाँ पर जो रिपीटिव वोल्टेज है जो कि बार बार रिपीट हो रहा है, कैसे पता चल रहा है बार बार, तो हम देखिए ग्राफ में यहाँ पर भी दिखाया है रिपीट हो रहा है, यहाँ पर भी रिपीट हो रहा है, यहाँ पर भी रिपीट हो रहा है, यानी जितना आप साइनोसोडल दीजिएगा हर साइकिल में ये क्या होता रहेगा, फॉरवर्ड के अंदर रिपीट होता रहेगा। तो इस रिपीटिव वोल्टेज को हम क्या बोलते हैं, वी डी आर एम, यानी maximum repetitive voltage in forward blocking mode. आपको समझ में आ रहा होगा। ये आपका क्या है, दूसरा वोल्टेज जिसको एस सी आर को बर्दाश्त करना है, झेलना है। और ये वोल्टेज नॉर्मल साइनोसोडल नहीं है, ये कैसा है, ट्रांजिएंट वोल्टेज है जो कि एससीआर के अंदर अकर होता है। तीसरा वोल्टेज जो सबसे ज़्यादा डेंजर है वो कौन सा वोल्टेज है, V D S M, sorry V D C M, यानी एस होगा ना सर्ज वोल्टेज से, सॉरी वी डी एस एम, हाँ वी डी एस एम का मतलब क्या हुआ, सर्ज वोल्टेज। तो ये मैक्सिमम, देखिए यहाँ पर आपका क्या था, मैक्सिमम वर्किंग वोल्टेज था, लेकिन चलते चलते सडनली किसी साइकिल में ये एक बार आएगा, बार बार रिपीट नहीं होता, किसी भी एक साइकिल, दूसरा साइकिल, तीसरा, चौथा, किसी भी एक साइकिल में सडनली वोल्टेज क्या हो जाता है, बढ़ जाता है ट्रांजिएंट की वजह से, सर्ज की वजह से। तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, surge maximum surge voltage in forward blocking mode. तो इसको हम लोग वी डी एस एम से बोलेंगे। तो रेड वाला आपको दिखाया जा रहा है कि नॉर्मल जो वर्किंग वोल्टेज था उससे कहीं ज़्यादा आपका क्या हो जाएगा, सर्ज वोल्टेज हो जाएगा। तो इस सर्ज वोल्टेज पर भी एससीआर को ब्रेकडाउन नहीं होना है, उसको वो झेलना है, बर्दाश्त करना है, ओवर हीटिंग नहीं होना है। तो ये तीन तरह का वोल्टेज एससीआर बर्दाश्त करता है फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड के अंदर, यानी ऑफ स्टेट के अंदर। सेम चीज़ अगर हम लोग रिवर्स के लिए बात करें, पोलैरिटी बैटरी की बदल के बात करें, तो रिवर्स के अंदर भी आपका वी आर डब्ल्यू एम यानी वर्किंग मैक्सिमम वोल्टेज कहाँ पर, रिवर्स के अंदर। तो रिवर्स वोल्टेज देखा है रिवर्स के अंदर जो मैक्सिमम वोल्टेज होगा, अब तीसरा साइकिल है, चौथा साइकिल है, सब जगह पर आर वी आर डब्ल्यू एम होगा, ये नॉर्मल वोल्टेज है मैक्सिमम। दूसरा आपका वी आर आर एम यानी रिवर्स के अंदर रिपीटिव मैक्सिमम वोल्टेज, यहाँ पर देखिए रिपीटिव दिखाया, यहाँ पर रिपीटिव, इसी रिपीटिव, इसी तरह तीसरा चौथा जितना भी साइकिल होगा सब जगह पर ये वोल्टेज रिपीट करेगा, बार बार अकर होगा। और ये देखिए नॉर्मल वोल्टेज नहीं है, ट्रांजिएंट वोल्टेज है। तो ऐसा वोल्टेज जो कि रिवर्स के अंदर आपका अकर होता है और ये नॉर्मल नहीं है, ट्रांजिएंट वोल्टेज है, बार बार रिपीट करता है, तो उसको हम लोग वी आर आर एम बोलेंगे, जिसको एससीआर को सस्टेन करना है। और तीसरा सबसे डेंजर वोल्टेज जिसको एससीआर को रिवर्स के अंदर झेलना है वो कौन सा है, वी आर एस एम, यानी रिवर्स के अंदर, अंदर सर्ज मैक्सिमम वोल्टेज जिसको एससीआर को अकर होना है, ये ट्रांजिएंट वोल्टेज होता है और नॉन रिपीटिव यानी एक बार होगा, बार बार अकर नहीं होगा। तो यहाँ पर लिखा हमने, कहाँ गया आपका V R S M peak non repetitive reverse surge voltage, इसी को आप ट्रांजिएंट भी लिख सकते हैं। ये सर्ज क्या है, मतलब ट्रांजिएंट वोल्टेज है, सडनली वोल्टेज का बढ़ जाना ट्रांजिएंट कहलाता है। स्विचिंग की वजह से या लाइटनिंग की वजह से, किसी भी वजह से आपका सर्ज वोल्टेज अकर होता है। तो ये आपका छह वोल्टेज क्लियर हो गया होगा। आई होप आपको बहुत अच्छे से।
सातवां वोल्टेज आप देखिए, ये छह वोल्टेज हम लोग ऑफ के स्टेट में बात किया था, चाहे फॉरवर्ड हो चाहे रिवर्स हो, यानी एससीआर अभी ऑफ है, ऑफ के अंदर इतना वोल्टेज उसको बर्दाश्त करना है। अगर ऑन रहेगा तब कौन सा वोल्टेज है, ऑन स्टेट वोल्टेज वीटी बोलते हैं। तो जब एससीआर को ऑन कर दीजिएगा गेट ट्रिगरिंग देकर, तो गेट ट्रिगरिंग करके ऑन कीजिएगा तो इसके अक्रॉस कुछ ना कुछ वोल्टेज ड्रॉप होता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑन स्टेट वोल्टेज बोलते हैं, जो कि बहुत कम होता है, लगभग वन वोल्ट होता है। तो इस वोल्ट की वजह से यहाँ पर हीट नहीं हो इतना एससीआर के अंदर, यानी उसकी रेटिंग दिया हुआ होगा कि ये वोल्टेज ड्रॉप कितना हो सकता है इसमें, उससे ज़्यादा अगर वोल्टेज ड्रॉप होगा यानी ऑन स्टेट वोल्टेज होगा तो एससीआर के अंदर हीट होने लगता है। तो पहले से ही इसके डिज़ाइन के अनुसार आपको मालूम हो जाएगा कि इसका ऑन स्टेट वोल्टेज कितना है। तो जनरली वन वोल्ट होता है, कहीं कहीं पर 1.5 वोल्ट होता है, यानी ऑन स्टेट के अंदर एससीआर के क्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है। आपका ये voltage forward dV by D T rating, यानी कितना फॉरवर्ड वोल्टेज वो बर्दाश्त कर सकता है, change in voltage with respect to time. हमको मालूम है ट्रिगरिंग में आप लोगों ने पढ़ा है dV by D T change in voltage करने से क्या हो जाएगा, आपका एससीआर के क्रॉस कैपेसिटर फॉर्म हो जाता है, जिसकी वजह से वो ऑन हो जाता है, बगैर गेट ट्रिगरिंग दिए हुए ही आपका ऑन हो जाएगा, जिसको हम लोग फॉल्स ट्रिगरिंग भी बोलते हैं। यानी हम लोग इस तरह से ऑन नहीं करा रहे, गेट ट्रिगरिंग दिया नहीं, लेकिन फिर अगर dV by D T को आप बढ़ा दीजिएगा तो वो पहले ही क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। तो वो कितना चेंज इन वोल्टेज को बर्दाश्त कर सकता है वो रेटिंग आपका दिया हुआ होता है, जिसको हम dV by D T rating बोलते हैं, जिसके कारण एससीआर आपका फॉल्स ट्रिगर नहीं हो, एससीआर आपका ओवर हीटेड नहीं हो। तो उस तरह की वोल्टेज जिसके कारण एससीआर जिसको बर्दाश्त कर सकता है, फॉल्स ट्रिगर नहीं होगा, उसको हम लोग dV by D T triggering, sorry dV by D T rating बोलेंगे। तो ये आपका सात आठ तरीके का वोल्टेज रेटिंग होता है एससीआर के अंदर। अब करंट रेटिंग में देखिए तीन तरीके का, एक average on state current rating, यानी नॉर्मल आपका एवरेज करंट जो एससीआर के क्रॉस फ्लो होगा उसको हम लोग average on state current rating बोलेंगे, जिसकी वजह से आपका जो पावर लॉस होगा वो P बराबर V on I average, यानी करंट कौन सा लेंगे हम, आई एवरेज करंट लेंगे। इसी को आप फॉर्म फैक्टर के टर्म में भी लिख सकते हैं, आई एवरेज बराबर क्या होगा, आरएमएस बटा फॉर्म फैक्टर होगा, ठीक है। तो आप फॉर्म फैक्टर की वैल्यू रख देंगे तो भी आपको आई एवरेज की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ से इस स्थिति के अंदर यानी पावर जो लॉस हो रहा है वो एवरेज करंट की वजह से होगा, जो भी हीट होगा एवरेज करंट की वजह से होगा। तो कितना एवरेज करंट वो बर्दाश्त करेगा जिसकी वजह से जो हीट है वो मैक्सिमम नहीं पहुंचेगा, जिसकी वजह से हीट को वो बर्दाश्त एससीआर कर पाएगा। तो इस तरह के हम लोग करंट को average on state current rating बोलेंगे। आरएमएस के अंदर अगर बात करेंगे तो RMS on state current rating कहलाएगा, यानी आपका रूट मीन स्क्वायर, यानी करंट की वैल्यू आपका चेंज होती रहेगी। तो वहां पर जो पावर लॉस होगा उसका फॉर्मूला होगा P बराबर I R M S का स्क्वायर गुना आर ऑन यानी ऑन स्टेट में रेसिस्टेंस कितना है, आरएमएस करंट कितना और इसकी वजह से पावर लॉस हीट कितना हो रहा है। तो ऑन स्टेट में करंट कितना मैक्सिमम हो जाएगा जिसके कारण जो हीट होगा वो हीट को एससीआर बर्दाश्त कर पाएगा, थर्मल डैमेज नहीं होगा, उसको हम लोग RMS on state current rating बोलते हैं। और एक होता है सबसे ज़्यादा जो डेंजर होता है एससीआर के लिए, जिसको एससीआर को बर्दाश्त करना है, वो होता है सर्ज करंट रेटिंग, यानी पावर लॉस आपका आई स्क्वायर आर होगा, जहां पर आई जो करंट है वो सर्ज करंट है, ट्रांजिएंट करंट है, सडनली बढ़ा हुआ करंट है, तो ये सबसे ज़्यादा होता है जिसके कारण बहुत ज़्यादा हीट डेवलप होता है। तो एससीआर के अंदर पहले से हम लोग चेक कर लेंगे कि हम लोग जो डिज़ाइन किया है वो कितना जो है सर्ज करंट रेटिंग उसकी कितना है, यानी कितना मैक्सिमम थर्मल इफेक्ट को, हीट को वो बर्दाश्त कर सकता है जब उसके अक्रॉस सर्ज करंट पास होगा। तो यानी एवरेज करंट की वजह से और आपका आरएमएस करंट चाहे आपका सर्ज करंट की वजह से कितना हीट को बर्दाश्त कर पाएगा, उसको हम लोग करंट Rating Of SCR कहेंगे। आई एवरेज, आरएमएस करंट और सर्ज करंट सारा रेटिंग आपका एससीआर में लिखा हुआ होता है। इसी प्रकार D I by D T rating आपको मालूम है, D I by D T current change करने से भी आपका ट्रिगर होता है, तो D I by D T rating भी आपको मालूम होना चाहिए, यानी करंट कितना वैल्यू चेंज करेगा। आपको मालूम है कि D I by D T rating ज़्यादा हो जाने से हमने आपको बताया था ट्रिगर केस में कि क्या होता है, यानी प्रोटेक्शन में बताया था D I by D T protection के अंदर कि एक हॉट स्पॉट क्रिएट हो जाता है, जिस लोकल हॉट स्पॉट की वजह से एससीआर गर्म हो जाएगा और यानी थर्मल आपका डैमेज हो जाएगा। तो एससीआर कितना change in current with respect को झेल सकता है उसको हम लोग यहाँ पर मेंशन करते हैं, जिसको D I by D T rating कहा जाता है, जो कि पहले से एससीआर के डिजाइन के अनुसार D I by D T rating उसका मेंशन किया जाएगा, फाइंड किया जाएगा। और लास्ट आपका पावर रेटिंग, यानी कितना पावर तक वो करंट और वोल्टेज आपको सारा चीज़ मालूम हो गया, तो उसी के अनुसार पावर रेटिंग को हम लोग निकाल लेंगे, कितना पावर तक, कितना ये पावर को यानी हीट को ये बर्दाश्त, चूंकि आपका पावर की वजह से करंट वोल्टेज की वजह से हीट डेवलप होता है, तो कितना मैक्सिमम पावर रेटिंग इसकी होगी जिसको ये आसानी से बर्दाश्त कर पाएगा, थर्मल इफेक्ट यानी हीट इफेक्ट इसके अंदर नहीं होगा। तो ये सारा रेटिंग आपका एससीआर के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो ये सारा रेटिंग आपको क्लियर हो गया होगा, वोल्टेज से रिलेटेड, करंट से related, D I by D T rating and last power rating. I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि कोई डाउट आता है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके या कॉल करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।